नमस्कार दोस्तों, इस समय पे आप टीवी उठा करके देखो या यूट्यूब, इस समय पे सारे एक ही बात कर रहे हैं कि जो FII है वो 2024 में हैवी investment करने वाला है indian market में। ऐसा क्यों होने वाला है? 2022-2023 के अंदर जब indian market all time low के आसपास थी, तब उन्होंने लगातार बेचा क्यों, और आज जब 2024 के अंदर मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है तो FII इतना ज्यादा इंटरेस्ट क्यों दिखा रहा है indian market के अंदर? तो ये पूरी कहानी सुनेंगे और जानेंगे कि FII का पैसा मेजॉरिटी ऑफ the time कहां पर आता है और आने वाले टाइम पे किस sector के अंदर growth मिलने वाली है। ये पूरी की पूरी वीडियो आपको काफी ज्यादा नॉलेज देने वाली है और इसके बाद आप maximum पैसा भी बना पाओगे अगर आप सही टाइम पे सही इंडस्ट्री के अंदर अपनी पोजीशन बिल्ड कर लेते हो। तो मेरा नाम है abhishek Upadhyay, आप देख रहे हो CoffeeThinkers। शुरू करते हैं अपनी वीडियो। सबसे पहले समझते हैं 2022-2023 के अंदर FII लगातार सेल क्यों कर रहे थे, क्योंकि इंडियन इकोनॉमी तो उस समय भी काफी ज्यादा अच्छी थी और आज की डेट के अंदर जहां Indian stock market all time high के आसपास है, इतना ज्यादा एक्टिव क्यों हो चुके हैं ये लोग। अगर आप 2022-2023 को उठा करके देखोगे तो जो हमारी ग्लोबल इकोनॉमी है वो स्लो डाउन में जा चुकी थी। ना वहां पे कोई जीडीपी ग्रो हो रहा था, ना ही वहां पे कोई भी रियल लेवल की growth देखने को मिल रही थी। 2020 के अंदर जिस तरीके से इन्होंने लिक्विडिटी इंजेक्ट करी थी, मतलब मनी प्रिंटिंग करी थी, इस वजह से इन्फ्लेशन भी काफी ज्यादा हो चुका था। इसी के साथ साथ अगर आप अलग-अलग देशों को उठा करके देखोगे तो सारे देश पागल हो चुके थे और हर एक इंसान एक दूसरे से लड़ने की तैयारी कर रहा था। चाहे आप इसराइल पैलेस्टीन को उठा करके देख लो, चाहे आप रशिया यूक्रेन को उठा करके देख लो, चाहे आप अफगानिस्तान को उठा करके देख लो, हर एक दूसरा देश दूसरे पे हमला करने की तैयारी कर रहा था। तो इस समय पे जितनी भी ग्रोइंग इकोनॉमी होती है, जैसे कि इंडिया, इंडोनेशिया और बाकी सारी, उन सब के अंदर रिस्क काफी ज्यादा बढ़ जाता है। और जो FII होते हैं, मतलब फॉरेन इंस्टीट्यूशंस, वो अपना पैसा बचाने की कोशिश करते हैं। वो ये सोच लेते हैं कि मैं 2% कम कमा लूंगा, मेरे लिए चल जाएगा, लेकिन मेरे को अपना पैसा बचाना है। इसीलिए उस समय पे वो सारा का सारा पैसा अपनी ग्रोइंग इकोनॉमी से निकाल करके एक स्टेबल इकोनॉमी की साइड मूव करते हैं, जैसे कि हो गया यूएस, यूके या फिर यूरोप। इसी वजह से 2022-2023 के अंदर नेट सेलर देखने को मिल रहे थे आपको FII, क्योंकि ग्लोबल लेवल की इकोनॉमी में स्लो डाउन था, प्रेडिक्टेबिलिटी की इश्यूज थी और उनको अपना पैसा बचाना था, क्योंकि जो उनके इन्वेस्टर्स हैं उनको भी उन्हें जवाब देना होता है। तो ये कुछ मेन रीजन थे जिस वजह से FII आपको नेट सेलर देखने को मिल रहे थे 2022-2023 के अंदर। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आएगा कि 2022-2023 के अंदर जहां पे इंडियन रिटेल इन्वेस्टर ने दबा करके पैसा डाला है और FII ने दबा करके पैसा निकाला है, 2024 में जहां पे मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है, FII पैसा डाल के कितना ही कमा लेगा? क्या FII बेवकूफ है? नहीं।
जब भी आप देखोगे कि FII invest करने की कोशिश करता है ग्रोइंग इकोनॉमी में, उसका सिंपली एक मोटिव होता है कि उसको ये समझ आ गया होता है कि वो जो ग्रोइंग इकोनॉमी है वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है। अगर आप उसके पॉलिटिशियंस को देखोगे तो उनको समझ आता है कि जो नेक्स्ट इलेक्शन होने वाला है उसके अंदर इलेक्ट कौन सी गवर्नमेंट होने वाली है। अगर सेम गवर्नमेंट इलेक्ट होती है तो FII को काफ़ी ज़्यादा स्टेबिलिटी दिखती है उस एक इकोनॉमी के अंदर, जिस वजह से वो उस इकोनॉमी में पैसा डालने की कोशिश करता है। और इसी हिसाब से अगर आप देखोगे जो हमारे इलेक्शन आने वाले हैं, काफ़ी हद तक प्रिडिक्टेबिलिटी है कि भाई जो हमारी करंट गवर्नमेंट है वही इलेक्ट होकर के नेक्स्ट गवर्नमेंट भी हमारी बनेगी। ये सबसे मेजर प्लस पॉइंट आपको इस समय पे देखने को मिल रहा है। सेकंड मेजर प्लस पॉइंट आपको ये देखने को मिल रहा है, जो हमारी इन्फ्लेशन वाली प्रॉब्लम थी जो कि ग्लोबल लेवल पे थी, इंडिया की तो इतनी बड़ी थी भी नहीं, वो इस समय पे धीरे धीरे करके कम होते हुए दिख सकती है। जैसे अगर आप फेड की बात करोगे जो कि यूएस का सेंट्रल बैंक है, वो बार बार ये कह रहा है कि हमारी जो इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम थी वो थोड़ी कंट्रोल में आते हुए दिख रही है, जिस वजह से पॉसिबली 2024 के एंड तक वो एक ना एक इंटरेस्ट रेट कट लेकर के आएंगे। जैसे ही इंटरेस्ट रेट कट आता है, इकोनॉमी के अंदर काफी ज्यादा इनफ्लो देखने को मिलता है, इवन लिक्विडिटी भी काफी ज्यादा हाई होती है। जब इकोनॉमी में लिक्विडिटी हाई हो जाती है तो मनी ऑन रिस्क का बेट लोग लेना शुरू कर देते हैं। इसका मतलब ये है जो FII है वो अपना पैसा स्टेबल इकोनॉमी में से निकाल करके ग्रोइंग इकोनॉमी के अंदर invest करते हैं ताकि उनकी जो growth पोटेंशियल है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी हाई हो जाए। डेफिनेटली वो यूएस को पूरी तरीके से नहीं छोड़ेंगे, लेकिन उसी के साथ साथ वो अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करेंगे इंडियन जैसी स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी ग्रोइंग वाली कंट्री के साथ। और इसी वजह से जैसे ही इंटरेस्ट रेट कट होगा, इनफ्लो काफी ज्यादा आ जाएगा मार्केट के अंदर और जो FII है वो भी invest करना शुरू कर देगा इंडियन इकोनॉमी में 2024 से। अब आपके पास एक क्वेश्चन आया होगा कि जो FII है वो यूएस को छोड़ करके इंडिया की साइड रुख क्यों मोड़ रहा है। जो भी FII होते हैं वो होते कौन हैं? वो मेनली म्यूचुअल फंड मैनेजर्स होते हैं जो कि फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के होते हैं, मतलब वो यूएस, यूके और यूरोप में बैठे होते हैं। उन्होंने भी अपने इन्वेस्टर्स को हाई growth का वादा किया होता है और अगर किसी भी इन्वेस्टर को हाई growth देनी है तो जो फंड मैनेजर है उसको हाई रिस्क लेना पड़ेगा। अगर आप यूएस की इकोनॉमी को देखोगे तो वो ऑन एन एवरेज तीन से साढ़े तीन परसेंट के लेवल पे ग्रो करती है। वहीं पे जो इंडियन इकोनॉमी है वो एक ग्रोइंग इकोनॉमी है, तो इसी वजह से छह से आठ परसेंट के लेवल पे उसका जीडीपी रहता है। तो अगर एक फॉरेन इंस्टीट्यूशन को इस लेवल की growth देखने को मिलेगी तो वो कहाँ पे आएगा? वो यहीं पे invest करने की कोशिश करेगा। डेफिनेटली वो अपना पूरा पोर्टफोलियो इंडिया के अंदर नहीं डालेगा, लेकिन काफी हद तक पैसा वो इंडिया में डालता है। अगर आप डॉलर टू आईएनआर कन्वर्ट करोगे तो उसका छोटा सा पैसा भी इंडिया के लिए बहुत ही बड़ा investment होता है और इसी वजह से FII जो है वो यूएस को छोड़ करके इंडिया का रुख लेने वाला है, because यहाँ पे उसको इकोनॉमी दिख रही है, यहाँ पे उसको पॉलिटिकल स्टेबिलिटी देखने को मिल रही है, यहाँ पे उसको हाई growth देखने को मिल रही है और लिक्विडिटी के बाद जो रिस्क ऑन मनी होता है वो भी इन्वेस्टर्स का बढ़ जाता है, मतलब रिस्क लेने का एपेटाइट भी इन्वेस्टर का बढ़ जाता है। इसी वजह से 2024 के अंदर जो बात हो रही है इंटरेस्ट रेट कट आएगा, वो इंडिया के लिए काफी अच्छा ऑप्शन होने वाला है और इसी वजह से ज्यादातर लोग कह रहे हैं कि जो डेकेड होने वाला है वो इंडिया का होने वाला है। क्यों? क्योंकि हमारा जो यूथ है वो काफी स्ट्रांग है और जो FII है उसको ये चीज पता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये भी आ सकता है कि भाई ये तो आपने बता दिया कि FII इंडिया में आएगा, लेकिन इंडिया में आएगा तो वो invest कहाँ पे करेगा? जब भी FII इंडिया के अंदर आएगा तो उसको ये समझ आ चुका है कि भाई स्मॉल कैप के अंदर ऑलरेडी काफी ज्यादा रन अप आ चुका है, माइक्रो कैप के अंदर ऑलरेडी काफी ज्यादा रन अप आ चुका है, और वो भी एक फंड मैनेजर ही है, वो भी एक बड़ा इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर है, तो वो कभी भी कोई भी ऐसी चीज नहीं खरीदेगा जहां पे उसको काफी ज्यादा एक्सपेंसिव देखने को मिलेगी या काफी ज्यादा महंगी देखने को मिलेगी। क्योंकि अगर आप एक महंगी चीज को खरीदोगे तो आपको प्रॉफिट कमाने के लिए उसको और महंगे प्राइस पे बेचना पड़ेगा, जिसके चांसेस थोड़े से कम है। वहीं पर जो FII होता है वो कभी भी बहुत ज्यादा लॉन्ग टर्म investment के लिए नहीं सोचता, वो अपने छोटे से पैसे पे 10 से 15% की growth भी कर ले तो उसके हिसाब से उसने काफी रिटर्न बना लिए होते हैं। तो मेनली ऐसी जगह पे invest करने वाला है जो उसको इस समय पे अंडर वैल्यूड दिख रही है, लेकिन उसी के साथ साथ उसके फंडामेंटल्स भी काफी अच्छे हैं। जैसे कि अगर आप इंडियन stock market में देखोगे तो जितने भी हमारे लार्ज कैप हैं वो कुछ ज्यादा नहीं चले हैं, लेकिन अगर आप फंडामेंटल्स देखोगे तो उनके काफी अच्छे हैं। जितने भी हमारे प्राइवेट बैंक है, फार्मा कंपनी है, एपीआई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, ये कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं जो कि इस समय पे पिटे हुए हैं। अगर आप कंज्यूमर ड्यूरेबल को भी देखोगे तो उसके अंदर भी काफी ज्यादा धुलाई पिटाई हुई है। कंज्यूमर ड्यूरेबल के ऊपर मैं डेफिनेटली एक वीडियो बनाने वाला हूं कि उससे कैसे ज्यादा इंपैक्ट होने वाला है हमारे इंडियन इकोनॉमी पे और उससे हम अपनी इकोनॉमी के बारे में क्या समझ सकते हैं। लेकिन अभी FII के टॉपिक पे वापस आते हैं। तो जो FII है वो इन सारे सेक्टर्स के अंदर मेनली invest करने वाला है। तो अगर इस समय पे कोई एक ऐसा इन्वेस्टर है जिसको लगता है कि भाई मुझे शॉर्ट टर्म के अंदर पैसा थोड़ा सा ज्यादा बनाना है, उसी के साथ साथ मुझे लो रिस्क लेकर के एक डिसेंट अमाउंट क्रिएट करना है, तो उसके लिए कुछ ऐसे सेक्टर्स काफी अच्छे होंगे जो हमने ऑलरेडी डिस्कस करे हैं। मेनली वो finance वाले होने वाले हैं, एनबीएफसी होने वाली है, या ऐसी लार्ज कैप कंपनियां जिनके फंडामेंटल्स काफी ज्यादा अच्छे हैं, लेकिन आज के डेट में भी उनके वैल्यूएशन काफी ज्यादा रीजनेबल देखने को मिलने वाले हैं। और जब FII का फ्लो आएगा तो इन्हीं कंपनी में मेनली आता हुआ आपको देखने को मिलने वाला है। अब इसमें फाइनल वर्ड्स मैं आपको देता हूं कि आपको क्या करना चाहिए अगर आप एक इन्वेस्टर हो और इंडिया के अंदर आप invest कर रहे हो। मेनली आपको सिर्फ और सिर्फ वैसी कंपनी के अंदर इस समय पे invest करना चाहिए जहां पे आपको फंडामेंटल्स दिख रहे हैं। स्मॉल कैप, माइक्रो कैप ने जो रैली देनी थी वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ऑलरेडी दे चुके हैं। इस समय पे अगर आप बहुत ही ज्यादा बाय करने की कोशिश करोगे तो आप अपने पैसों के साथ बहुत ज्यादा रिस्क ले रहे हो। अगर आपका टाइम पीरियड 2 साल 3 साल के आसपास का है तो मेरे हिसाब से लार्ज कैप के अंदर काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी बनती है। और जो सेकंड हाफ होने वाला है 2024 का, वो मेनली लार्ज कैप की साइड आपको देखने को मिलेगा। अगर आपका विजन ही 10 साल के आसपास का है और इंडियन इकोनॉमी पे भरोसा है तो बैंकिंग एक अच्छा, काफी अच्छा ऑप्शन देखने को मिल रहा है जो FII DI को भी काफी अट्रैक्टिव लगने वाला है। तो मेरे हिसाब से अगर FII DI आएंगे तो कुछ इन्हीं तरीके की इन्वेस्टिंग शुरू करेंगे और वहां पर अच्छा खासा पैसा डालेंगे। डेफिनेटली यहाँ पे कोई भी प्रेडिक्शन नहीं है, ये मेरा पर्सपेक्टिव है कि FII DI क्या कर सकते हैं, लेकिन डेफिनेटली ये चीजें होने वाली हैं because past में यही चीजें होते हुए हमें दिखी हैं काफी बार। इसी तरीके की फंडामेंटल नॉलेजेबल वीडियोस आपको पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.